अतर早ि को असलों एकम बिसमिल्लाहरमनरहीम यह देखें कल हमने यहां तक देखा अभी हम देखते हैं सब्सक्रार के अफ्सक्राइशर कैसे हम- कांट करते है непонч है अब यह पर परिजर इस इसद्रॉलिक the blood pressure minus digitalic blood pressure systolic blood pressure क्या होता है कि ये आपका hard है ठीक है ये आपका heart CLs on uh तो जब आपका हाट कंट्रेक्ट करते है सिस्टोल क्निशन से वगत आपकी आर्टरीज के उपर जो प्रेशर हुता है वह कंट्रक्ट कर रहा होता है । this is called your systolic blood pressure. ने कीतना होता है? vier20 और ड्रेस्ट ग्रैंप्रोर किता होता है जब आपका हाट और रिलेक्स कर रहा होता है यह गल साथ रिलेक्स तब कितना होता है नर्मिeger तो यह तो फ्र स्कूरीमotory तोस पलिस प्रेशिर इजिकक क्या होता है यह उसे प्रेशिरिंगिज कि वह आपको बोलेगा कि एक नर्मल इंसान आपके पास आया है वो जो आगे पीछे गुमाते हैं आप ही गुम जाते हैं तो आगे पीछे नहीं घुमना की प्रेशर को दोन है उसने बताया कि इंसान जो का जो ब्रड़ प्रेशर हो क्या रहा है नर्मल उन्लों प्रषयर एक प्लिस प्रिचुल इकलट उन्स ट्थ गढ़ परिश्यर है रहीं है तो बगली बात वो कहता है कि हुण कि पुल्स प्रेश र smells स्ट्रोक वालक या कि निया आपका और वाले हैं ज्यादा ज्यादा प्लड बहर रहा है तो ब्लड की इन दिवारों के पर फॉर्स क्या होगी फ्यादा ज्यादा यह आएगा ज्यादा अभ यह बजाए कि वन छैंट और वो रहा है पंपREE इट तो ऐगा फिफिटि अगया तो च्रोक वालेटेटी बढ़ेगए तो सिस्ट्रोक बढ़ेगा तो प्लस प्रेशर भी बढ़ेगा ठीक है और अगर यह स्ट्रोक वाल्यम काम होगा यानि कॉंट्रेक्टिलिटी काम स्ट्रोक वाल्यम काम सिस्ट्रोक ब्लाड प्रेशर काम प्ल्स प्रेशर कैसे अगर यह 110 हो जाता है 80 कितना है अब 30 समझा आगी चीज़ नहीं समझा घड़ी चले और वह कहता है कि यह रीक्लिटा सथा जताateurs आप इसको सोच रहे हैं कि यह होता है इसको वो कहता है कि यह आपका शाठ है यह कर पаров 앞에 को leverage कि कि बसक्ति कर सकती मिसा स्थे हिस्ट क्या होती है देखेंगर इसकी स्ठीच इसस क्थेंग है है अच्छी तो यहां से भले मैं जितनी सपीड से जितना ज्यादा प्रेशर के साथ ब्लड बेजू उतनी ज्यादा आर्ट्री क्या कर जाएंगी तो इनके उपर प्रेशर ज्यादा नहीं पड़ेगा प्रेशर नर्मल रहेगा 120-80 तो आपका प्रेशर में कि कम्लेंस कर देता हूं कम इनकी ठीकनिस कर देता हूं इनकी इस एक खतम होगा क्योंकि इन में लचक नहीं है लचक नहीं यह डिलेट नहीं कर रहे हैं तो यहां पर सिस्ट्रोले प्रेशर क्या होगा ज्यादा जब सिस्ट्रोले प्रेशर ज्यादा होगा तो आप क्या रहा है 50 प्रेशर क्या हो गया है ज्यादा यानि आर्टिर्ट कंप्लेंट्स नहीं है Elasticity नहीं है, Elasticity नहीं है, Complaints नहीं है, यानि कम है, तो आपका Pulse Pressure ज्यादा हो रहा है एज देख ले, When you are adults, जब आप यंग हैं, तो आपकी Complaints ज्यादा है, तो वो इनके उपर Force जालता है, तो आपका Blood Pressure क्या होता है? कम होता है, Systolic Blood Pressure कम, तो आपका, यानि यह नर्मल होता है, तो आपका Pulse Pressure क्या होता है, When you are getting old, जब आप बुड़े हो जाते हैं, जब आप यह Stiffness हो जाएगी यहां पर, Elasticity खतम हो जाएगी, तो systolic Blood Pressure बाढ़ जाएगा, जब आप बुड़े होते हैं, तो इनके Compliance City खतम हो जाते हैं, Elasticity खतम हो जाते हैं, Blood Pressure बाढ़ जाता है, जब Blood Pressure बाढ़ जाता है, जब बाढ़ प्रेशर बढ़ेगा तो आपक Pulse Pressure का क्या हो होता है, चैलेंजी, सपीड मेरी तेज तो नहीं है, ठीक है, तो मुझे रोग दिया करें, जहां मेरे सपीड तेजवा करें, बागी वह कहता है, Pulse Pressure Increases in Hepatherodism, Eultic Regurgitation, Eultic Stiffening, Accelerated Systolic Hypertension, Inadurly, Obstructive Sleep, Apnea, Increase the Sympathetic Tune, इसमें पाढ़ जाती है, ठीक है, एने बढ़ जाता है, अब इनको डिटेल में नहीं देखते, क्यों कैसे हो, तो एक लंबा चला जाएगा, बस आप इसको याद कर ले, एक फार्मूले के जरीए, फार्मूला क्या है आपका की, एक्जेंपल, एज एन स्टूडेंट, एज एन आर्ट स्टूडेंट, एज एपसेंट, मुश्किल से है, तो नाम भी तो बहुत ज्याद है, एग्जेंपल, एज एन आर्ट स्टूडेंट इस एपसेंट, तो एग्जेंपल, एग्जेंपल की एएक्स से आपने क्या लेना है, एक्सरसाइज, एस, यह किसका फार्मुला है, कि एग्जेंपल, एक्सरेंट है, एक्सरसाइज, कि एक्सरसाइज करेंगे, तो पॉल्स प्रेशर in priv 적in 2021 जोगा एज एपक देखें गे तो आप देखेंगे कि उसका क्या हो रहा है क्योंति लॹतिक सब्सक्रानिव हो रही है उसकी ए स् यह एख एक सिक अडोल्डो आफ से आफ देखेंगे तो आप कहेंगे उसको और स्टूडेंट से देखेंगे आप S-T से तो कहां पर चला गया हाँ sympathetic tune आपकी sympathetic tune ज्यादा आ रही होगी और absence से obstructive sleep एपनी हो जाएगा आपको और यहां पर आर्ट में जो T आ रहा है इससे आपका hypertherotism हो जाएगा क्या हो जाएगा आपका hypertherotism ठीक है तो इनको पस आपने जाद रखना है कि इन के जरीए आपका जो है ना से बढ़ता है सिंपल सा बढ़ता है ठीक है और नीचे कम किन से होता है कम होता है आपके के heart filler में आपको क्या हो गया heart filler हुई उससे आपको हो गया है जी AS CS और CT AS CS और CT इस तरह आपने याद रखना है कि अगर आपको advanced heart filler होगी है तब भी आपका pulse pressure कम होगा अगर आपको AS हो गया है eoltic stenosis बस यह याद रखना है कि यहाँ पर AS का मतलब है eoltic stenosis और यहाँ पर AS का मतलब है eoltic stiffening ठीक है और CS काल्डियनिक शौक और CT काल्डियनिक ठीक है तो यह बस आपने इस फार्मले से इनके इंके एक्जेम्पल याद कर लेनी है बस बाकि असान साथ है इसमें कुछ मुश्किल है नहीं रटा मारना है बाकि pulse pressure आपको मलूम करना आना चाहिए कि मलूम कैसे होता है और यह कि के डिर्कली प्रपोश्टर होता और किसके अगे देखें मीन आर्टियर्यन प्रेशर मीन अर्टियल प्रेशर इस इक्वल तो काल्डिक आप्ट ब्लडिय बाई टोटल परित्रल रिजिस्टेस यह बस फार्मुला है आपको इस फार्मुले को बस्याद करने ठीक है और मीन मी तो इस फार्मुलोक प्रेशर एट ड्रैस्टिंग टर्ड होता है जब आप रेस्ट कर रहे होते हैं कितना होता है वह कैसे मिलूम करना हम ने वह आप मिलूम करते हैं यह बाई ठ्री का अब आपका systolic blood pressure कितना होता है नार्वल इसान का 120 कितना होता है 80 तो systolic blood pressure 1 by 3 मुझे बुरूम करके दे यानि 120 by 3 कितना हैगा 40 यह 40 आ गया और डास टोलेक 2 by 3 80 divided by 3 2 by 3 ऐसे 2 by 3 multiply by 80 कितना आ जाएगा 160 divided by 3 तो almost 350 कितना आएगा 53 कितना आएगा 53 तो अब इस फार्मली पे उकार अप्लाई करें 2 by 3 dash blood pressure कितना आ गया हमारा 53 प्लस 1 by 3 systolic blood pressure कितना आ गया 40 तो कितना बंजेगा आपका 93 कितना बंजेगा आपका 93 में अग्जेंपल दे रहा हूं और अगला देखें डास टोलेक ब्लाट यह यह इक्वल होता है दूसरा फार्मला वो बता रहा है क्या पता रहा है डास टोले यह वाली समझ आ गया ना यह वाली मैं अभी अभी किया तो कितना होता है मेरी मैथ अच्छी है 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 जब मैं मैं मेरे मैथ में नवर पूरे थे मेरी 500 में से 500 complete नंबर थे लेकिन डॉक्टर बनने का शौक था चले खेर वापस आजाएं चीज को चोड़ें तो आपका सिस्ट किढ़ने कितना होता है एटी कित्र होता है एटी नांटी तो ये इक्वल होता है इसके और यह मेरा क्या होता है थीक यह जोनें कलें कर दो कि चलिंइंक कर्वक कर रहें मैंने आपको उस दिन बताया भी था ठीक है दुबारा फोकस करते हैं आप लोगों ने देखे एक होती है आपकी force of contraction that is also known as starling force that is also known as starling force क्या आपकी starling force जितनी ज्यादा होगी जितनी force से contract करेगा उतना ज्यादा आपका क्या होगा stroke volume उतना जर्णापका क्या होगा कार्डिक रिखे ज्यादा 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 कार्डिक रिखे पूइंट तो यही बात है starling force or force of contraction is proportional to the index length of caldic muscle fiber preload यह क्या चीज बता रहे है यह बता रहे है दो चीज़े क्या आपकी starling force के स्के उपर dependent करती है अगर मैं कहता हूँ आपके हाड में इंड डियास्ट्रोलिक वालिम ज्यादा है तो आप कहेंगे सार जी इसका preload क्या है ज्यादा है तो इसका प्रिलोड क्या होगा ज्यादा अगर इसका प्रिलोड ज्यादा है तो इसका stroke गुलेल की तरह अगर गुलेल को खींच के मारें ज्यादा कीमारें तो वही बात वह कहते हैं अगर रिधापन जब इन में धे व्त अं handlar यदिनमें ब्लैड भृता जाता ल proprio क्ष़ते जाता है जाए जाते जाते एइसा चते खेए जिदे process जाधा जादा जादा फोड़ एको चीछेगे यह जादा फोर्स ज्यादा पहले से फोर्स बीज्यादा प्री लोड़ भी जियादा तो आपकर स्ट्रोख वैलिम क्या आएगा ज्यादा नोगिque समझ आ गही है जिम्हें इसको repeat करने की जरत तो नहीं है जैने जी अब सिंपल सी बात क्या है Starlink force बढ़ेगी तो cardiac output बढ़ेगी pre-load बढ़ेगा तो cardiac output बढ़ेगी तो यह pre-load यहां पे cardiac output यहां पर तो यह नर्मली देखें यह यह बलैक वाली इसको देखते हैं वह कहता है यहां पर देखें यहां पर stroke volume भी कम cardiac output भी कम इंटेस्ट लिक वाल्यम भी कम बाढ़ रहा है तो आपका cardiac output कहां पर हमने देखा यह देखें यह यह देखें यह देखें कार्डिक ओड़्पूट में exercise से आपका heart rate भी बढ़ता है stroke volume भी बढ़ता है यह देखना हमने early stage of exercise तो आपका cardiac output बढ़ेगा exercise करने से आपका cardiac output बढ़ेगा तो ventricular यह भी बढ़ेगा साथ-साथ और यह भी दोनों बढ़ जाएंगे ठीक है वह कहता है अगर heart failure हो गई है अगर heart fail बढ़ेगा यह तो आपका ventricular डास्टोल भले बढ़ाते जाए डास्टोल प्री रोड भड़े बढ़ाते जाए लकिन आपकी सिस्टली सही नहीं है contraction सही नहीं है starling force सही नहीं है वह ज्यादा नहीं है तो आपकी cardiac output ज्यादा नहीं बढ़ेगी आपका heart fail कर जाएगा ठीक है आपका heart fail है आपने इसको क्या दी rejection होती है positive inotropic drug बार बार बता चुका हूं मैं positive inotropic drug यह आपकी contraction बढ़ाती है ठीक है जब contraction बढ़ेगी तो cardiac output बढ़ेगी लकिन इतनी ज्यादे नहीं बढ़ेगी तर्म्यान में नार्मल से नीचे रह जाएगी क्यों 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 क्योंकि आपका heart क्या है heart failure plus rejection यह बीच वाली काडिक कर वाएगी यह चारू समझा गी यह पकी बात है repeat करने ज़र तो नहीं है चले वह कहता है increased contractility with catecholamines positive inotropics drugs like detoxin तो आपकी contractility बढ़ेगी तो आपकी cardiac output बढ़ेगी decreased contractility with loss of functional myocardium यह आपको myocardial infection हो गया है उनको oxygen नहीं मेल रही तो वह सही तरह से contract नहीं करेंगे बीटा blockers अभी हमने उपर देखा है बीटा blockers नहीं होंगे तो आपकी G-stimulatory protein उसकी fast forwardation नहीं कराएगी ठीक है सब्सक्राइब होंगे तो non-dihydroperidine calcium channel blockers तो calcium channel block होंगे जा अंदर calcium आएगा नहीं इस लेटेट काल्डिमभाई पैथी इससे concept आता है लेपनिस लावला लेपनिस लावला concept याद है भी हमने कहा था लेपनिस लावला में pressure is equal to 2 multiply by thickness by tension divided by radius गाट एकर radius गम कर दो यहां पे यालेट हो रहा है हाट क्या हो रहा है इसका left vertical क्या कर रहा है डालेट कर रहा है रेडियस क्या हो रहा है बढ़ रहा है जब radius in प्रेसीं कर पायगा नहीं कर पायगा यह का काम हो जाएगा सब्सक्राइब काड़ एक क्या हो जाएगा काम हो जाएगा तो समझागे चीज है हैं आगे देखें रिजिस्टन्स प्रेशर फ्लो नाट मच इंपॉर्टेंट बट देखने इसको डेल्ट वो कहता है डेल्टा पी प्रेशर इसक्वल to x R होता है रहता है जोस्ट रेशिकर्मोंट एंप जोसत प्रेशुलक मतलब करता है प्रेशर डिपलाट निकला हुसका प्रेशर पेहले रहा था अब यह प्रेशर कैसे चेंज हो रहा है जारता से कम की तरफ को देखते हो ठीक है फिरम हायर प्रेशर तू लोड़ बढ़ता जाएगा ब्लाट उसका प्रेशर कप्वोता जाएगा ना शुरू-शूरू में योल्टके पर उपर प्रेशर ज्यादा होता है तो उसकी वॉलेमआफ फ्लूइड वाल्यम आफ ठीयबऊंति मदेशन गुदर के अन्दर एक जगा क्या तो ऐक जो जोंक जो की मिदो कि होता है कि वह इसके रखिया क्राइट क्र Ih Saul simple देख लेए इसको ठीक है कि इसके formula क्या क्या होते है बस इनकी formula याद रख लेए अपने सिर्फ याद रखने है ठीक है ठीक है इंपोर्टन क्या है यह वाला resistance कैसे हम देखते होते हैं प्रेजिस्टेश अपके डिपेंड करती है driving force यानि यह वाली फोर्स divided by Q यह Q और यह आगे अगर इसको हम देखें तो यह होता है 8 multiply by viscosity multiply by length divided by pi R 4 बाकि आपके बाद में देखते हैं पहले resistance देखने सब्सक्राइब करता है वो कहता है कि आपको उसमें देता है कि we have increased the radius half हमने अब यह क्या हो गया आपके resistance कि क्या हो गया इन्वर्सली प्रोपोर्शनल ना radius radius 4 इन्वर्सली तो यह इन्वर्सली प्रोपोर्शनल मैंने resistance कर दिये है तो resistance हाफ हो गई उसकी पावर 4 ऐसे ना यह रिजिस्टेंस की उसकी पावर मैंने 4 कर दी अब इसका क्या एगा वन बाई वन बाई 16 समझा रही चीज़ है वन बाई 16 अगर हम 16 को इदर ले किया हैंग तो 16 ऊपर चला जाएगा और इस सिस्टेंगे 16 time क्या हो जाएगी बाढ़ जाएगी यह चीज़ समझा गई है कि वह कहता है अगर resistance half करेंगे sorry radius, resistance नहीं, radius half करेंगे, radius क्या करेंगे, half तो resistance 60 time बाढ़ जाएगी मतलब radius और resistance इंवर्सली परपोस्टर, radius कम करेंगे, resistance बढ़ेगी, radius ज्यादा करेंगे, resistance कम होगी और यह मैंने एक example दी है, इस तरह का MC की उजा सकता है, वो पूछ सकता है आप से कि अगर मैंने radius half कर लिया है, तो resistance के उपर क्या effect पढ़ सकता है अच्छा जी, वो कहता है, total resistance of vessels and series, अच्छा वो क्या कहता है, वो कहता है, वो कहता है, कि मैंने आपको पहले भी यह चीस बताई थी, जब हमने fetal circulation पढ़ी थी, कि series में अगर हम चीज़े add करते जाएं, series में, कि यह resistance, plus दूसरी resistance, plus तीसरी resistance, अगर series में हम vessels add करते जाएंगे total peripheral resistance क्या होती जाएगी, decrease होती जाएगी, समझाए यह चीज़, मैंने क्या कहा, मैंने कहा कि अगर, series में पढ़े हुएं, और मैं vessels बढ़ाता जा रहा हूं, उनके resistance, total resistance, बढ़ती जाएगी, और अगर मैं इनी में से remove करता जाएग, तो फिछे resistance क्या होती जाएगी, total peripheral resistance कम हो होती जाएगी, अब अगर हम बात करते हैं, parallel की, किसकी, parallel की, वो कहते हैं, अगर vessels, देखें, ये vessel series में पढ़ी है, ये vessel, ये vessel, ये vessel series में पढ़ी है, resistance बढ़ती जाएगी, जितनी vessels remove करते जाएगे, resistance कम होती जाएगी, in series, but if we talk about the parallel, if we talk about in case of parallel, तो आप total peripheral resistance होती है, आप जि इतना ज्यादा, add करते जाएगे, उतना ज्यादा, कम होती जाएगी, मैं कहता हूँ, जी इसकी 2 थी, आप कहते हैं, सर्दी इसकी 2 थी, मैं कहता हूँ, इसकी 4 थी, अब इसका जवाब निकालो, कितना आएगा इसका जवाब, इसका, ये 4 आएगा नीचे, है, 2 divided by 2, 2 यहागा आपको 5x4 और इसी को कहते हैं नहीं करक्ता हो ऊछाब ज्वाब ज्यादा आप कहेंगे दूसरी वाले का ज्वाब ज्यादा आएगा लेकिन वो नीची है ठीक है जितना ज्यादा नीची आएगा ज्वाब बतुन आज़ाद कम आएगा समझ चीज़ समझ आई है यह आपको यह math के rule है जरा नहीं समझ आई आगे नहीं समझ तो simple सब्सक्राइब क्या देना चाहता हूं कि मैं इसको साफ कर लेता हूं सिंपल सी आप वह बात याद रख लें बस यह मैं कुशिश कर रहा था अगर आपने कर लिया तो वेलन गुड नहीं गें किया तो इस को कि मैं इसको साफ कर लो वो कहते हैं व्यस्टरीज में एड लॉह करते हैं क्यों एड करता है डिक्रीज रख लोके अब बात करते हैं में परैडल की परेंडल कैसे होती है यह कोकरता है parallel में vessels increase करते हैं, vessels increase करते हैं, resistance will decrease, और अगर parallel में vessels remove करते हैं, resistance increase, उलट है सारा, समझ आगी है यह बात, ट्र चला समझ आगी है न, चले, आगे move करते हैं, यह इसकी reading मैंने करा लिया, इसकी, नहीं हुई, चले, वो कहता है, है, capillaries, capillaries have highest total cross sectional area and lowest flow velocity, वो कहता है, उन में blood की जो velocity होती है, वो क्या होती है, लो, उनका cross sectional area, ज्यादा, आप कहेंगे cross sectional area कैसे ज्यादा हो, तो यह आपकी एक artery है, और एक artery कितनी, फिर, capillaries मती होती है, बहुत ज्यादा मेंना, तो अगर हम एक artery की cross sectional area देखें तो वो क काम नज़र आ रहा है, लेकिन यहाँ से यहाँ तक area क्या है, cross sectional, ज्यादा, और artery को क्या है, काम, तो capillaries का cross sectional लेता क्या होता है, ज्यादा, और उसमें आपकी जो, lowest flow, velocity velocity क्या होगे, उसमे, slow, next क्या है, next pressure gradient drives from high pressure to low pressure, यह मैंने पताया था, ठीक है, अगर हमने resistance चेक करने हैं, तो हम कहां देखते हैं, आर्ट्रियोल में, resistance कहां देखते हैं, और veins provide most of blood storage capacity, मैंने कहा था, veins में 4 liter, तक्रीबन 4 liter blood के और तो store हो रहता है, ठीक है, तो यह अगर बात करें तो वो total peripheral resistance बहां से ब्रूम करते हैं, veins की बात करें तो वहाँ पर हम blood की storage देखते हैं, कि blood वहाँ पर store कितना होगा होगा, ठीक है, हम total peripheral resistance कहां चेक करेंगे, और blood storage कहां चेक करेंगे, viscosity depends mostly on the metocrit, metocrit होता है कि आपके RBCs का count कितना है, अगर RBCs का count ज्यादा है, तो मतलब आपका blood क्या होगा, गाड़ा होगा, उसकी viscosity ज्यादा होगी, तो उसकी viscosity, viscosity increases in hyperproteinogenetic state, मतलब जब आपकी proteins उसमें ज्यादा होगी, आपके RBCs ज्यादा होगा, proteins ज्यादा होगी, metocrit value ज्यादा आएगी, तो आपका viscosity भी क्या होगी, ज्यादा लटकाड़ा होगा, ये बात समझा गी है, ज्यादा होगी, उसके बाद multiple myeloma, अगर आपको cancer होगा, और polycythemia आपके RBCs ज्यादा आपके इसमें भी cancer होता है, कि आपके RBCs ज्यादा पन रहोते हैं bone marrow से, जब RBCs ज्यादा तो फिर hematocrit value ज्यादा, आपको viscosity ज्यादा, तो ये polycythemia, polycythemia is the increase in RBCs, is the increase in RBCs, because bone marrow increase the production of RBCs, viscosity decreases in anemia, जब anemia होगी, तो RBCs क्या हो जाएंगे, कम तो आपका hematocrit value कम आएगी, तो आपको viscosity भी क्या होगी, did you get the point, अब ये वही वाले curves हैं, इंको मैं दुबरा repeat करूं, जल्दी जल्दी repeat कर देता हूं, देखें, पहले entropy देखते हैं, entropy में हम देखते हैं, caldic function कर, आज simple करके बढ़ता हूं, की ejection भी क्या होगी, तो आपकी caldic output क्या आएगी, ज्यादा, ये concept अब आप लोग भूले ना, मैंने repeat नहीं करना इसको ठीक है, फिर ये कर्ण समय नहीं आती, वह कहता है, यहां से हमने शुरू किया, राइट अटरल प्रेशर बढ़ता गया, तो आपकी caldic output, और एक वाकत आया, caldic function क्या होगी, constant, क्यूंकि मजीद maximum feeling हो चुकी है, मजीद आगे, भी हो सकता, अब वह कहता है, मैंने दी positive inotropic drug, कौन सी, changes in contractility, altered stroke volume, altered caldic, ये वह क्या बता है, मैंने cataculumize, digestion या फिर exercise की है, बनलब आपकी positive inotropic होगी है, अब इसमें वह क्या कह रहा है, वह कहता है, जब यह होगा, तो आपकी contraction बढ़ जाएगी, contraction बढ़ जाएगी, आपका राइट एडल प्रेशर जैसे बढ़ता जाएगा, आपकी caldic output, ज्यादा हो जाएगी, यहाँ पर, अब यह पॉइंट यहाँ पर था, अब पहले इतनी आ रही थी caldic output तक्रीबन कोई 5 लिटर, अब यहाँ तक आ रही है, हाला कि पहले right atrial pressure यहाँ पर था, पहले ज्यादा right atrial pressure पर 5 लिटर आ रहा था, अब कम right atrial pressure पर ज्यादा cardiac output पुड़ा रही है, है न, क्यूं, प्यूंकि हमने उसको positive inotropic drug दी है, digoxin दी है, उसने उसके contractility force बढ़ा दी है, contraction जारा तो stroke, volume जारा stroke, volume जारा, do you get the point, no, second thing, अब वो दूसरी बात करता है, दूसरी बात वो करता है, आपकी negative inotropy, कहता है heart failure with reduced, ejection fraction, ejection fraction कम है, heart failure हो चुग inotropy, अब negative inotropy देने से, अब यह वाला जो point था, यह यहां पर आ गया है, यह वाला point यहां पर, अब आपकी cardiac output इतनी आ रही है, अलंकि right atrial pressure क्या है, ज्यादा है, फिर भी cardiac output कम आ रहे है, क्यों, तोकि आपने उसको negative inotropic drug दी है, contraction कम हो गया, stroke volume कम हो गया, ejection fraction कम हो गया, तो अगला graph आपका क्या कहता है, अगला graph कहता है, venus return, आप एक बार venus return वाला concept देता हूँ आपको ठीक है, यह आपके, यह यह अब venus return देखते है, वो कहता है कि venus return अगर right atrial pressure होगा, ज्यादा, right atrial pressure, ज्यादा, तो veins को blood वापस डालने में difficulty होगी, तो आपका venus return क्या होगा, कम, inversely proportional होगे, ठीक है, और वो कहते हैं, आगर venodilators देते हैं, venos, light, nitroglystin, तो आपकी यह जो veins है, यह क्या कर जाएंगी, dilate, यहाँ पर blood की पुलेगों कि तो venus return क्या होजाएगा, कम, venus return क्या होजाएगा, nitroglystin देने से, venos dilator देने से, और venoconstrictor देते हैं, क्या देते ह हो जाएगा, बाढ़ जाएगा, venus return क्या हो जाएगा, ठीक है, यह समझा गई है, आप नीचे देखें, और इसी तरह यह मैंने यह भी पताया था, अगर blood volume बढ़ेगा, venus return बाढ़ जाएगा, venus return क्या हो जाएगा, यहाद है यहाँ से देखते हैं, वो कहता है, यह थी normal आ जो प्रेशर होता है, उसका mean जो प्रेशर होता है, आपकी systemic pressure होता है, वो mean अठी प्रेशर 6.5 normal होता है, अब यतना आप देखनें, बस 6.5 नर्मल होता है, अब जैसे जैसे right अठील pressure कम होगा, वैसे वैसे आपका venus return बढ़ता जाएगा, मैंने अभी बताया है, कि right अठील आपकी वेस्रिटन बढ़ जाएगा पहले वेस्रिटन इतना था वेस्रिटन इतना है हाला कि यहां पर आपका राइट अटल प्रेशर कम था यहां पर राइट प्रेशर ज्यादा आ रहा है ना अगर राइट अटल प्रेशर ज्यादा हो तो आपकी कम होना चाहिए लेकिन यहां पर बढ़ा हुआ आ रहा है क्यों कि आपने ब्लाड वाल्यम बढ़ा दिया पीछे spinal anesthesia यानि उसका क्या किया उसको उसको parasympathic drugs दिए उसको मैंने उसकी वो कर दिया है आप ऐसे समझज़ें उसको मैंने विनोडलेटर द्रग दे धिये विनस्टून कम कर दिये तो इसमें क्या होगा कि आपका यह कर यहां पर यह पर और यह यह आपका यहां पर अब देखें राट इटर प्रेशर कम है राइट प्रेशर कम है ना इसकी निस्पत लेकिन फिर भी कम है क्यों क्यों हमने विनो डिलेटर्स दी है ब्लाड की पुलेंग हो गी है वेडियों समझागी चीज़ है रखी बात है अब हम कहते है टोटल पैरिफरल डेजिस्टेंस की उपर देखते हैं यहां से यहां से यहां से बढ़ता गया तो सुम्म तो नियुक्त इज किये व प्रेटिंग कि इसके ऊपर टक्रीबन आपका तु होता यह 2.1 रिटर्न और यहां dozen 50 फ्रेट प्रेटपूड होते हैं त्लिया स्यक्तल और उतब हमेड में 5 pic आ रहा है और फाइव डिटर क्या ओ रहा है ठीक है अब अब वो कहता है मैंने टोटल पेरिफरर रिजिस्टेंस कम कर दी तो श्ट्रोक वाले बढ़ेगा कि कम होगा आपकोर्स क्योंकि हमने क्या काम कर दिया उसकी रिजिस्टेंस कम किये तो यह पॉइंट यहां पर चला जाएगा उसकी काल्डेक और बढ़ गई है और वीनस रिटर्न भी बढ़ गिए अब आल्वोस छे लिटर वीनस रिटर्न आएगा और छे लिटर क्या होगा अब कहते है आगर मैंने दिए हैं वेजो अब आटिर्यों कंस्रीक्टर वसी कंस्रीक्शिन बढ़ा दिया तो रिजिस्टेंस क्या हो जाएगी ऐब रिजिस्टेंस बढ़ेगी तो काल्डेक और वीनस रिटर्न नों क्या हो जाएंगे और यह राइट इटल प्रेशर उतना ही रहेगा यह वह बाते बता रहे हैं आज कर्व समझ आ गई हैं यह वाला यह देखें वह कहता है अगर मैंने उसको आठीरियों कंस्ट्रिक्टर दी है तो आठीस कंस्ट्रिक्ट करेंगे उनके रिजिस्टेंस बढ़े की तो काल डिक आउट पूट कम और विनस रिटर्न भी कम लेकिन यह वाला पॉट्ट वही रह जाएगा यह भी इदर ही था इदर ही है ठीक है समझ आ गया है तो यह बता रहे हैं कि वेजो प्रेसर यानि के वेजो आर्टीरियों कंस्ट्रिक्टर ठीक है और यह एक्सरसाइज या पर यह आपने आपने आर्टीरियों डालेटर्स दिनिया दोसको आज समझ आ गया है चेंजेज आफन अकर इंटेंडम एंड मेबी रेंफोर्सिंग एक्सरसाइज से आपकी पॉजिटिव इनोट्रापी बढ़ती है ठीक है और यह चीज उपर की तरफ जाती है और आपकी यह होती है इस तरफ में गड़ जाता है ठीक है तो कार्ड ory heart failure heart failure आपका decrease inotropic और प्रिलोड increase healthcare. मतलब यह है कि आपका blood घंड वो कसका, मतलब different ψ में होता है加गी में रेंफोर्स और वीक्म यह निए श्कुट को छोड़न ai kr यह को अप है इसंप नाफर को देखे है इस प्रेंट को देखें यह क्या कह रहा है यह कहता है हार्ट फिलियर डिक्रीज़ इन्ट्रापी उसकी कंट्रेक्शन कम हो जाएगी तो फिलूएट रिटेंशन हो जाएगा आपका इंधर जो जितना बलाड पढ़ा था ना इतना जिद्धान फोरी पढ़ा था जबकोंट्रेक्शन कम होगी तो सेंवें टीच जाहेगा पहले पिजेंटी रहना चाहिए था अब रिटेंशन होगी एटी रहे जाएगा इसमें प्रेटेंट जाहेगा जब प्रीड़ बढ़ता जाएगा क्योंकि हाड फिल्ड आपको समझ आगी है आई होप सो दाट के काड़िक आपको फिंगर टिप्स पर याद होना चाहिए काड़िक और के मैं कहता हूं के राइट अर्डैल अर्डैल प्रेशर न थैसले ग्रेटर न क्या घरत व्रिटर तर्डैल प्रेटर दोल्ट यौह आपको चाहिए ज़र प्रेटर और बंद काड़िक आपको बाढ़ जाएगी और वेनस्ड़ टूब इन इस पिर्फोर्शंव लोता है डक्तोर जुबहिर कर्ड़ेक और इस ड्रेक्टलि प्रोपोश्चल्र राइटक प्रेशर्ष एंट वेनस डीर्टन इस इन वेड़शिप्रपोश्चल्व दी काडिक आप पॉट्वट अब मैं कहता हूं कि स्ट्रोक वाल्यम चाफ इजेक्शन के डिर्क प्रपोशनल और रोजल परफिर इसके इसी तरह के क्वेश्चन आते हैं ठीक है तो यह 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 वह लग्राव अब देखें कालिक फंक्शन कर यह वाली है राइट इस तरह बाढ़ रहा है तो काल अट पूट भी बाढ़ रही है ठीक है और अगर राइट रड़ प्रेशर कम हो रहा है यह विदस रड़ रहा है तो यह चीजन थी असान सी थी काल डिक उट पूट पूट मुझे होप है कि यह करने के बाद आप बुक पढ़ें या ना पढ़ें जितना आपने सुन लिया है ना काल डेकोट पूट के हवाले से यूए सेमनें कहीं बी जो भी क्वेशन आ जाये यू विल भी अबल तो अन्डस्टांड दाट तो शॉल्व टाल ठीक है कि आपके माइंड में बार बार चीजन डाल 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 के आप मैंने वह चीज़े इंशाहाला तरह तरह वह डाल दिये कि अब आपको भूले द कुए्सम्स.